हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास नाइन्थ का चैप्टर वन की एक्सरसाइज 1.2 करेंगे। उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं वो हम आपको बता देते हैं। क्या नंबर लाइन, नंबर लाइन को हम रियल लाइन भी कहते हैं और रियल नंबर लाइन भी कह सकते हैं। अब ये हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे हमने इसके नंबर डिनोट कर दिए जीरो, और ये पॉजिटिव नंबर और ये नेगेटिव नंबर, ये तो आपको आती है। तो ये क्या होती है, हॉरिजॉन्टल लाइन। और इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे एवरी रियल नंबर को हम शो कर सकते हैं। तो इस प्रकार से क्या कह सकते हैं, it is a horizontal line which represent every real number. और सेकंड क्या है, zero is a real number which is unique point. Unique point है कहाँ पर, ऑन द नंबर लाइन और कॉल्ड ओरिजन। इसको हम क्या कहेंगे, ओरिजन। तो जीरो को हम क्या कहेंगे, ओरिजन, और इसको हम नंबर लाइन पे शो करते हैं। तो एक्सरसाइज 1.2 में फर्स्ट क्वेश्चन है, state whether the following statements are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। तो आपने ट्रू है या फॉल्स है बताना है और उसके लिए रीजन भी बताना है क्यों ट्रू है या क्यों फॉल्स है। फर्स्ट है, every irrational number is a real number. Every irrational number is a real number. तो रियल नंबर में क्या क्या होता है आपको पता है, किससे बनता है, रैशनल और इरेशनल नंबर की कलेक्शन से रियल नंबर बनता है। तो फर्स्ट क्या होगा, ट्रू। रीजन क्या होगा, because real number are collection of rational and irrational number. Real number के बारे में हमने पहले स्टार्टिंग में ही अच्छे से बता दिया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसे देख लीजिए। सेकंड पार्ट है, every point on the number line is of the form root m where m is a natural form. तो क्या होगा, फॉल्स। क्यों? क्योंकि no negative number can be the square of any natural number. Third part है, every real number is an irrational number. तो क्या होगा ये, फॉल्स। क्यों? Because real number are collection of rational and irrational number, क्योंकि दोनों की कलेक्शन होती है रियल नंबर। तो, तो एग्जांपल दे के हम बता सकते हैं, जैसे 2 3 5 क्या है, रियल नंबर है but not an irrational number. ये रियल नंबर तो हैं लेकिन इरेशनल नंबर नहीं है।
सेकंड क्वेश्चन है, are the square root of all positive integers irrational? If not, give an example of the square root of a number that is a rational number. तो क्या होगा? नो। क्यों? The square root of all positive integer, positive integer के स्क्वायर रूट करें तो कैन नॉट बी इरेशनल। तो ज़रूरी नहीं है कि वो इरेशनल हो, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। तो उसने कहा है एवरी, तो इसलिए क्या है, नो आंसर आएगा हमारा। जैसे रूट फोर है तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा? टू। रूट नाइन है तो इसका स्क्वायर रूट क्या आएगा? थ्री। अब टू थ्री क्या है? रैशनल नंबर है, इरेशनल तो नहीं है। तो ये हमने एग्जाम्पल दे दिया। थर्ड क्वेश्चन है, show how root five can be represented on a number line. Number line पे हमने रिप्रेजेंट करना है इसको। अब रूट फाइव है, रूट फाइव को क्या लिख सकते हैं हम? फोर प्लस वन का रूट लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या है, नंबर लाइन बनानी है। नंबर लाइन तो रूट फाइव करना है हमने, पॉजिटिव करना है तो हम पॉजिटिव वाले ज़्यादा लेंगे। ये तो हमने बस एक बार शो कर दिया कि माइनस वन, उसे आगे ज़रूरत नहीं है हमें। तो zero one two three four हो गया। अब फोर है, फोर का रूट क्या होगा? टू, और वन का रूट क्या होगा? वन। तो ये जो ओ ए लेंगे वो हम क्या लेंगे? Two, two units. Two units में हम उसको अगर सेंटीमीटर लेंगे तो वो क्या है, बहुत छोटा हो जाएगा। तो हमने क्या है, इसको इंच में ले लिया, वन इंच का वन नंबर लाइन पे शो कर दिया। तो ये क्या हो गया, टू। तो टू यहाँ पे अब क्या करेंगे, नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाएँगे। तो टू पे नाइन्टी डिग्री का एंगल डी से, तो ये क्या, ये नाइन्टी का एंगल। अब इस पे लाइन लगाएँगे, ये लाइन होगी। अब इसमें हम वन यूनिट्स कट करेंगे। ये वन जो हम मेजरमेंट ली है वो वही लेनी है। अब जैसे वन की मेजरमेंट इतनी है तो इतने से ही हम यहाँ पे कट किया हमने, ये वन पे कट कर दिया। अब इसको क्या करेंगे, ओ से मिला देंगे। तो ये हमने ओ को बी से मीट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, कंपास से ये ओ पॉइंट पे रखेंगे और इतनी कंपास हम खोलेंगे बी तक, ओ बी जितनी है उतनी खोलेंगे और इसे एक आर्क लगा देंगे।
तो ये हमने आर्क को लगा दिया। ये जो पॉइंट आया हमारे पास, ये क्या होगा? ओ से लेके ये सी पॉइंट, सी हमने इसको नाम दे दिया, ओ से सी तक, ये हमारा क्या आएगा? रूट फाइव। और जो ओ से बी तक है वो भी क्या होगा? रूट फाइव। तो रूट फाइव ही हमने नंबर लाइन पे शो करना था। तो अब इसको लिखेंगे कैसे? रूट फाइव को रूट फोर किसके इक्वल होता है? टू के। तो ओ ए हम क्या लेंगे? टू यूनिट्स। और ए बी क्या लेंगे? वन यूनिट्स, क्योंकि ये क्या है? रूट फाइव पाइथागोरस से क्या होगा? ओ बी का square equal to O A का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। तो ओ बी क्या हो जाएगा? इसका रूट बन जाएगा। तो टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर क्या होता है? फोर प्लस में वन का स्क्वायर वन ही, और ये रूट फाइव के इक्वल होता है। तो ओ ए हम क्या लेंगे? टू, और ए बी क्या लेंगे? वन यूनिट्स। तो अब दोबारा से आपको बता देते हैं एक बार कि कैसे ड्रॉ किया इसको। पहले हमने नंबर लाइन बनाई, उस पर ये zero one two three four लिखा, इधर माइनस वन लिखा। फिर हम फोर प्लस वन था तो हमने ओ ए क्या लिया? टू यूनिट्स। टू यूनिट्स ये पॉइंट आ गया हमारे पास, ये पॉइंट्स आ गया। तो ये हमने 90 डिग्री का डी से एंगल बना लिया। कंपास से भी बना सकते हैं, तो अगर कंपास से बनाते तो थोड़ा ज़्यादा टाइट हो जाता, इसलिए हम डी से ही 90 डिग्री का एंगल बना लेते हैं। 90 डिग्री का एंगल बनाने के बाद ये हमने ये क्या लिया, वन यूनिट्स पे इसको कट किया, जो कि हमारे पास बी पॉइंट आ गया। बी पॉइंट आया, फिर हम ओ पॉइंट से इतना कंपास खोलेंगे कि बी पॉइंट तक वो आए। B O B point, O B जो लाइन है, इतना कंपास खोलने के बाद हम ओ पर कंपास रखेंगे और बी से एक आर्क लगाएंगे जो कि सी पॉइंट पर कट करेगी। ये हमारे पास सी पॉइंट आ गया। सी पॉइंट जो आएगा वो क्या होगा? रूट फाइव, यानी कि जो ओ सी की लेंथ है वो क्या होगी? रूट फाइव, और जो ओ बी की लेंथ है वो भी क्या होगी? रूट फाइव। तो इस तरह से हमने इसको नंबर लाइन पर शो किया रूट फाइव को। ऐसे ही आप रूट सेवन, रूट इलेवन को भी शो कर सकते हो। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहीं हमारी एक्सरसाइज ख़त्म हुई। और अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और जो साथ में बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।